तो भाई साहब, अगर आप हर जगह लोन अप्लाई करके थक चुके हैं तो आप एक बार इस एप्लीकेशन में ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर अगर आपका CIBIL Score बिल्कुल जीरो है, आपने अभी तक कोई भी लोन नहीं ले रखा है या फिर आपने कभी लोन लिया था उसका रिपेमेंट टाइम पर नहीं किया, जिसकी वजह से आपका CIBIL Score खराब हो चुका है और आपको कहीं पर भी लोन नहीं मिल रहा है, तो आप एक बार यहाँ पर जरूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर आपका 100% आपका लोन इंस्टेंट अप्रूव हो जाएंगे। इस एप्लीकेशन से आप 3 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट आपको चार्ज की जाएगी, कितना चार्ज की जाएगी ये सारी चीज़ें आपको आगे पता चल जाएगा। और डॉक्यूमेंट की बात करें तो आपको यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देने पड़ेंगे। जैसे कि बहुत सारे लोन एप्लीकेशन है जहाँ पर आपको Income Proof देने होते हैं या फिर सैलरी स्लिप वगैरह देने होते हैं या फिर मान लो आपको बैंक स्टेटमेंट देने होते हैं, बट यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट नहीं देने पड़ेंगे। सिर्फ आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा और मोबाइल नंबर के बेस पर ही आपका लोन यहाँ पर अप्रूव हो जाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि आप किस तरह से इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आपका लोन अप्रूव होगा और कितना तक का आपको लोन मिल सकता है। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, साथ में मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दिया है। इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, सबसे पहले आपको यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा, हिंदी या फिर इंग्लिश। तो यहाँ पर हम इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेते हैं, कंटिन्यू इन इंग्लिश वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। आप जो भी मोबाइल नंबर देना चाहते हैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और इसके बाद नीचे में वेरीफाई वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे ऑटोमेटिकली यहाँ पर ओटीपी आ जाएगा और आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाई हो जाएंगे। इसके बाद फाइनली आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन हो जाएंगे। ओटीपी वेरिफिकेशन होते ही यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएगा। पहला आएगा जहाँ से आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दूसरा ऑप्शन आएगा जहाँ पर में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आपको इन्वेस्ट वगैरह तो करना नहीं है, आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर देखिए get a loan within minute का ऑप्शन है, यहाँ पर लोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ परमिशंस को अलाउ करने का ऑप्शन आएगा। थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे और नीचे में देखेंगे आपको अलाउ एक्सेस का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से अलाउ एक्सेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर लोकेशन का एक्सेस देंगे, यूजिंग द ऐप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन को यहाँ पर अलाउ करेंगे, मैसेज का परमिशन देंगे, इसको भी अलाउ करेंगे। इसके बाद आपके लिए यहाँ पर जो भी लोन का ऑफर रहेगा वे आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। जैसे कि मैं अभी जिसका लोन के लिए अप्लाई कर रहा हूँ उसका CIBIL Score बिल्कुल यहाँ पर मैं खराब है। आज तक उन्होंने लोन के लिए कभी भी अप्लाई किया ही नहीं था, पहली बार उन्होंने यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई किया है। तो उन्हें यहाँ पर दो तरह का लोन का ऑप्शन आया है। पहला आया है जिसमें एक हज़ार रुपये का लोन वे ले सकते हैं और दूसरा आया है जहाँ पर वे पाँच सौ रुपये का लोन यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर दो तरह का लोन उनके सामने आया है। अगर आपका CIBIL Score अच्छा होगा या फिर आपने पहले भी कभी लोन ले रखा होगा तो यहाँ पर इनके सामने दो लोन का ऑप्शन आया है। इनमें से कोई भी ले सकते हैं, चाहे तो हज़ार रुपये वाला लोन भी ले सकते हैं और पाँच सौ रुपये वाला भी लोन ले सकते हैं। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ से सिर्फ आप एक हज़ार या फिर पाँच सौ रुपये का ही लोन ले सकते हैं, यहाँ पर दो लाख रुपये तक का भी लोन दिया जाता है। लेकिन जब आप पहली बार यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो पहली बार आपको दो तरह के लोन का ही ऑप्शन आएगा, चाहे तो एक हज़ार का लोन आपको लेना पड़ेगा या फिर पाँच सौ रुपये का लोन आपको लेना पड़ेगा। जब आप इनमें से कोई भी लोन लेते हैं और इसका आप रीपेमेंट आप टाइमली कर देते हैं, या फिर मान लीजिए जैसे कि आपको इससे ज़्यादा का लोन चाहिए तो आप इंस्टेंट यहाँ पर एक हज़ार या फिर पाँच सौ का लोन ले लीजिए और इसको आप तुरंत जो है सो रिपेमेंट कर दीजिए, तो आपका जो लिमिट है वो यहाँ पर इंक्रीज हो जाते हैं।
जैसे कि यहाँ पर आप एक हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो बाद में अगर आप इसको पेमेंट कर देते हैं तो ये पाँच हज़ार हो जाएंगे, दस हज़ार हो जाएंगे, ऐसे कर करके ये दो लाख रुपये तक जा सकता है। लेकिन पहली बार अगर आप इस एप्लीकेशन से लोन लेते हैं तो आपको एक हज़ार या फिर पाँच सौ रुपये का ही लोन लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम कोई भी एक लोन अमाउंट को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर हज़ार रुपये वाले लोन को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर फिलहाल हम यहाँ पर एक हज़ार रुपया ये वाला लोन के लिए अप्लाई करता हूँ। नीचे में देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। अब आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपका लोन अमाउंट आ जाएगा। अब यहाँ से आपको लोन का डेट सेलेक्ट करना होगा कि आपको कितने दिन के लिए लोन चाहिए। यहाँ पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आएगा, आप 31 डेज के लिए भी ले सकते हैं और 62 डेज के लिए भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए हम 31 डेज को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब अगर हम 31 डेज को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस ओनली एक सौ पाँच रुपया लगेंगे। जो लोन हमारा कट करके आएंगे वे यहाँ पर आठ सौ पंचानवे रुपया आएंगे और इंटरेस्ट जो इसके ऊपर लगेगा वो मुझे थर्टी रुपीज़ का लगेगा। तो मतलब कि अगर हम एक हज़ार रुपये का लोन यहाँ पर मैं लेते हैं तो जब हम रिपेमेंट करने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर मुझे एक हज़ार तीस रुपये का रिपेमेंट करना होगा। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख लेंगे, लोन अमाउंट वगैरह डेट वगैरह आप सेलेक्ट कर लेंगे। नीचे में देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, यहाँ पर कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। नेक्स्ट पेज पर आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले अब आपको यहाँ पर अपना अकाउंट डिटेल फिल करना होगा कि आपको कौन से अकाउंट में ये अमाउंट चाहिए। तो यहाँ पर मैंने अपना अकाउंट का डिटेल फिल कर दिया, जो भी मेरा अकाउंट नंबर वगैरह है। आप भी इसी तरह से अपना अकाउंट नंबर और बैंक के नेम वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पर फिल कर देंगे। और इसके बाद नीचे में देखेंगे आपको अप्लाई का ऑप्शन आएगा, यहाँ से अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अगले पेज पर आएंगे। अगले पेज पर यहाँ पर लोन का कुछ एग्रीमेंट वगैरह है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर रीड कर लेंगे। आपको कितना रिपेमेंट करना होगा ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिया हुआ है। नीचे में आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन मिलेगा, इस बॉक्स में टिक लगा करके एक्सेप्ट कर लेंगे। और इसके बाद नीचे में एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू का ऑप्शन है, यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इसको हम एक्सेप्ट कर लिया टिक लगा करके, और इसके बाद एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। अब इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा लोन अप्लाई का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। मुझे कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पर नहीं देने पड़े, सिर्फ मोबाइल नंबर के थ्रू ही हमारा जो है सो यहाँ पर मैं लोन अप्रूव हो चुका है। यहाँ पर लोन का टोटल डिटेल यहाँ पर मैं दिया हुआ है और यहाँ पर बताया गया है कि 12 आवर के अंदर में, मतलब कि 12 घंटे के अंदर में जो भी हमारा लोन अमाउंट है ये हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। अब आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, यहाँ से आपको बैक आ जानी है। जो भी आपका लोन का अमाउंट होगा वे 12 घंटे के अंदर में आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए जाएंगे। हालांकि यहाँ पर 12 घंटे का टाइम लिया जाता है, लेकिन ये एक से दो घंटे भी नहीं लगते हैं। पाँच से दस मिनट के अंदर में आपका जो अमाउंट है ये आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दी जाती है। तो इसी तरह से आप इस एप्लीकेशन से Instant Loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका CIBIL Score बिल्कुल ख़राब है, आपको कहीं पर भी लोन नहीं मिल रहा है, तो सिर्फ मोबाइल नंबर के थ्रू यहाँ पर मैं आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, साथ में मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दिया है, तो आप उस लिंक के थ्रू इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, इंस्टॉल कीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में और सिर्फ मोबाइल नंबर के बेस्ट पर आप यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कीजिए। I hope आप सबको समझ गए होंगे। अगर आपके मन में किसी भी तरह का डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।